जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका Vijaypath Defence Education में। इस वीडियो में डिस्कस करेंगे 27 फरवरी 2021 के most important day to day के करंट अफेयर, जो कि आपके आने वाले सभी एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, हमारा बेसिक फाउंडेशन का कोर्स भी स्टार्ट हो चुका है, जो कि आपको 100% श्योर सक्सेस दिलवाने में काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। सो आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं Vijaypath Defence Education में। हमारा हिमाचल पुलिस और SSC MTS का भी एडवांस बैच स्टार्ट हो चुका है Vijaypath Defence Education में। सो आज की वीडियो शुरू करते हैं करंट अफेयर की। फर्स्ट क्वेश्चन है इस वीडियो का, भारत का सबसे ऊंचा एयर प्यूरीफायर फिल्टर किस स्थान पर ट्रायल के लिए स्थापित किया जाएगा? तो भारत का ऐसा सबसे ऊंचा एयर प्यू-, एयर प्यूरीफायर फिल्टर जो है वो चंडीगढ़ में ट्रायल के तौर पर स्थापित किया जाएगा। तो इसका आंसर जो है वो है हमारा चंडीगढ़। नेक्स्ट वन है, नासा का अंतरिक्ष यान किस ग्रह के जेजार्जो कैरेट पर सफलतापूर्वक लैंड किया गया है? तो मंगल ग्रह पर जो है इसे सफलतापूर्वक लैंड किया गया है और ये जो है ये नासा का अंतरिक्ष यान है। आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि नासा की स्थापना जो है वो कब हुई थी। नासा जो है वो हमारी एक स्पेस एजेंसी है यूनाइटेड स्टेट अमेरिका की। आपको इसकी एस्टेब्लिशमेंट कमेंट बॉक्स में बतानी है। और भारत की बात करें तो भारत की स्पेस एजेंसी का नाम है ISRO, Indian space research organisation, जिसकी स्थापना की गई थी 1969 में और वर्तमान के उनके चेयर हैं के सेवन। नेक्स्ट वन है, हाल ही में कोलकाता मेट्रो एक्सटेंशन का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया है? तो कोलकाता मेट-, मेट्रो एक्सटेंशन का उद्घाटन जो है वो भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा किया गया है। नेक्स्ट वन है, नोआमी ओसाका ने हाल ही में ग्रैंड स्लैम प्रतियोगिता जीता है, उनकी कैरियर का कौन सा ग्रैंड स्लैम है? तो उनके ये कैरियर का चौथा ग्रैंड स्लैम ये रहा है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसी टाइप के यूनिक क्वेश्चन आपके एग्जाम में देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट वन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने ग्रामीणों को संपत्ति का अधिकार की मंजूरी दे दी है? तो हाल ही में पंजाब राज्य सरकार के द्वारा ग्रामीणों को संपत्ति की अधिकार की मंजूरी प्रदान की गई है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आप सबके लिए और इसकी पीडीएफ आपको हमारे whatsapp Group में मिल जाएगी, जिसको आप इजीली ज्वाइन कर सकते हैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस शहर में ट्रांसजेंडर को शिकायत के लिए ट्रांसजेंडर डेस्क बनाया गया है? तो हैदराबाद में ट्रांसजेंडर को शिकायत के लिए एक नया हेल्प डेस्क बनाया गया है, जिसका नाम रखा गया है ट्रांसजेंडर डेस्क, और ये नई, अ, योजना जो है वो शुरू की गई है हैदराबाद के द्वारा। नेक्स्ट वन है, भारत का पहला स्टेथोस्कोप स्तर लेजाइरर किस कंपनी के द्वारा विकसित किया गया है? तो एक्स के द्वारा जो है, एक्स्ट के द्वारा इसको ये स्थापित, मतलब कि इसको ये बनाया गया है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आप, आप सबके लिए, आपको बताना है कि एक्स ई सी एच की फुल फॉर्म क्या है। नेक्स्ट वन है, उत्तराखंड राज्य सरकार ने किस शहर में साइंस सिटी परियोजना बनाने की घोषणा की है? तो हाल ही में साइंस सिटी बनाई जाएगी देहरादून के द्वारा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आप सबके लिए। नेक्स्ट वन है, हाल ही में आईटी रिपोर्ट में सड़क दुर्घटना में कितने परसेंट भारतीय हैं? तो 11% जो है वो सड़क दुर्घटना में टोटल भारतीय जो है वो पाए जाते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि भारत की सड़कें अभी तक भी अंडर प्रोसेसिंग ही काम कर रही हैं। नेक्स्ट वन है लास्ट क्वेश्चन वीडियो का, हाल ही में फ्लिपकार्ट ने किस राज्य सरकार के द्वारा समझौता किया है? तो फ्लिपकार्ट एक ऑनलाइन शॉपिंग कंपनी है जिसके द्वारा तमिलनाडु के साथ जो है वो एक नई डील फाइनल की गई है। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। आप हमें सोशल मीडिया के ऊपर ज़रूर फॉलो करें। अगर आपने हमारे पिछले करंट अफेयर नहीं देखे हैं तो आई बटन के ऊपर क्लिक करके आप उनको देख सकते हैं। हमारे व्हाट्सएप ग्रुप के साथ ज़रूर जुड़ें, इसमें आपको डे टू डे के current affair, PDF, study material, HPG के नोट्स और साथ में जॉब अलर्ट प्रोवाइड करवाया जाता है जो कि आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहने वाला है। और ये सब कुछ आपको free of cost Vijaypath defence education की तरफ से प्रोवाइड करवाया जाता है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप का लिंक मिल जाएगा जहाँ से आप इसको ईजिली ज्वाइन कर सकते हैं। हमारा SSC, MTS और हिमाचल पुलिस का भी एडवांस बैच स्टार्ट हो चुका है जो कि आपके लिए रहेगा मिशन 2021। सो आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं Vijaypath Defence Education में। सो वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।